नमस्कार आप लाइफ सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ गरिमा भारती अभी महीना चल रहा है फरवरी का यानि कि वो समय जब विद्यार्थियों के लिए बहुत कठिन रहता है यानि कि इस समय मैट्रिक और इंटर की परिक्षा होती है बिहार में तो इंटर की परिक्षा बता दें कि मैट्रिक और इंटर परिक्षा 11 फरवरी से 28 फरवरी के बीच होगी फर्स्ट शिफ्ट यानि की प्रथम पाली में मैट्रिक की परिक्षा ली जाएगी जो की 9 बज के 45 मिनट से शुरू होकर 1 बजे तक चलेगी वहीं दूसरे शिफ्ट की बात करें तो इसमें इस बारे में जिला सिक्षा पदाधिकारियों और प्रधान अध्यापकों की एक विशेश बैठक आयूजित की गई है बैठक में सिक्षकों को परिक्षा की बारीकियों के बारे में समझाय जा रहा है साथी साथ परिक्षा केंद्र के संबंध में भी जानकारी दी जा रही बैठक के दौरान जिला सिक्षा पदाधिकारियों के साथ साथ प्रधान अध्यापकों को 31 बिंदू का एक निर्देश पत्र सौपा गया है जिसमें ये बताया गया है कि किस तरह से परिक्षा लेनी है इस बारे में एडियम लॉइन ओर्डर अखिलेश कुमार सिन्हा क्या और क्या मुख्यों बिंदूओं पर बात की गई देखें पिंचले मरतबा एकाथ से इंटरों में कुछ नहीं है जिसे कापियां रह गए थी बिछले मरतबा इस बार दिसान इदेश दिया गया है कि समय से परिछा आराम हो करके उसी इस समय से कापियां पेजरी में अथ्व परिक्षा कराने की बात की जा रही है बैठके हो रही है प्रधान अध्यापको सहित सिक्षा पदादिकारियों को यह समझाया जा रहा है कि किस तरह से परिक्षा ली जाए साथ-ि-साथ यह जानकारी है कि 11 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच मैट्रिक और इंटर की परिक्षा जहारखंण में होनी है 1st शिफ्ट में मैट्रिक की परिक्षा होगी और 2nd शिफ्ट में इंटर की परिक्षा होगी आप लाइब सिटीज के साथ बने रहे अगर आप हमें फेस्बुक के माधियम से देख रहे हैं तो हमारा पेज लाइक करें और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद